दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी प्रैक्टिकल गलतियाँ साइट पे दिखाने वाला हूँ जो आपको साइट पे काम कराते समय हमेशा ध्यान रखनी है। और ये गलतियाँ आपकी साइट पे काम करने वाले मिस्त्री या ठेकेदार ही करते हैं, कोई और नहीं करता है। लेकिन अगर आप उनको देख लेंगे अभी तो आप अच्छे से समझ पाएंगे और जब आप साइट पे काम करेंगे तो उनको अच्छे से मॉनिटर कर पाएंगे, चेक कर पाएंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहना। और
दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और ये बिल्कुल फ्री है, आप अपने इस फोन से कर सकते हैं। चैनल पर हमने काफ़ी सारी वीडियो डाली है तो उनको भी आप देख सकते हैं, साथ ही हमने उनकी प्लेलिस्ट भी बना रखी है।
अगर मैं यहाँ बात को देखिए, जो Brick work होता है हमारा, उसमें जो हमारी एक ईंट से दूसरे ईंट के बीच में जो जॉइंट आता है हमारा, जिसमें हम मोटार मसाला लगाते हैं, उसके बीच का जो गैप होता है ना, वो 10 से 12 एम एम ही होना चाहिए, यानी कि आधे इंची तक आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं ना कि वो कहीं-कहीं, जैसे इस दीवार पे देख लीजिए कि एक ईंट से दूसरे ईंट के बीच की जो गैप है वो काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि एक इंची से भी ज़्यादा है, जो आप यहाँ देख पा रहे हैं। तो ये पूरे घर में नहीं है, पर एक दीवार में मैंने यहाँ देखा, जो देखा जाए तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इससे होता क्या है कि ज़्यादा मोटार लग जाता है मसाला, तो एक तो हमारा मसाला काफ़ी ज़्यादा आ जाता है, ठीक है। दूसरी चीज़ आप देखेंगे कि एक ईंट से दूसरी ईंट के जो जो अल्टरनेटिव हमारे जॉइंट रहते हैं वो सेम आ जाते हैं, जो कि कभी नहीं होना चाहिए। हमारे हमेशा ध्यान रखना कि एक लेयर ईंट की जा रही है तो दूसरी लेयर जो आएगी तो उनके बीच में जो गैप रहता है वो प्रॉपर हमारा एक सेम लेवल में नहीं आना चाहिए, अल्टरनेटिव होना, अल्टरनेटिव होना चाहिए। और साथ ही जो भी वो हमारे होते हैं, इसमें जो जॉइंट दिखता है एक ईंट से दूसरे ईंट के, उसको प्रॉपर फिल करना ज़रूरी हो जाता है, जैसे कि आप साइड वाली वॉल में देख रहे हैं। तो ये चीज़ों का ध्यान आप ज़रूर रखें जब आप अपने घर में Brick work करेंगे। अगर मैं यहाँ दूसरी गलती की बात करूँ तो यहाँ देखेंगे कि जो बाहर से मैं आपको दिखाता हूँ कि आप देखेंगे यहाँ नीचे जो Brick work किया गया है Plinth बीम से कुछ हाइट पे, दो तीन हाइट पे, वो एकदम बाहर की साइड से साउल डाला है, प्लम्बम डाल के किया गया है। और ऊपर की साइड देखेंगे आप जो अंदर की साइड से साउल डाला है, जिससे की वजह से बाहर की साइड से उबड़ खाबड़ Brick work दिखाई दे रहा है। अब ये क्या होता है, जब प्लास्टर करते हैं तो प्लास्टर तो हमें एक ही सेम उसमें करना है, बराबर फंटी में लेके चलना है, सॉल में लेके चलना है। पर होगा क्या, प्लास्टर करते समय क्या होगा कि नीचे के फेस पे जो, जैसे मैंने आपको दीवार दिखाई थी जिसे आप देख रहे हैं, यहाँ पे मोटाई कम आएगी और ऊपर देखेंगे तो हो सकता है ऊपर इससे भी कम आए या इससे ज़्यादा आए। तो इस कंडीशन में क्या होता है ना, प्लास्टर हमारा कम ज़्यादा हो जाता है, तो ये चीज़ें भी ठीक नहीं होती। प्लास्टर की अगर कम ज़्यादा मोटाई होती है तो वो भी प्रॉपर हमारे घर के लिए ठीक नहीं रहता है। इसलिए आप ये चीज़ ध्यान रखें कि अगर आप Brick work कर रहे हैं तो एक ही फेस की साइड से आप साउल डालिए और एक ही फेस से आप लाइन डोरी जो होती है जिससे नापते हैं, तभी हमारी एक साइड फिनिशिंग आएगी, जिससे हम एक साइड अपनी प्रॉपर थिकनेस को लेके चलेंगे। जैसे मान लीजिए अगर आपकी कोई दीवार की जो Brick work है वो एक साइड से बिल्कुल प्लेन है, तो वहाँ पे आप अपनी जो भी आपको रखनी है दस बारह एम एम पंद्रह एम एम थिकनेस वो प्रॉपर आ जाएगी। और कहीं ज़्यादा है, उबड़ खाबड़ हो रही है आउटर साइड में, तो वहाँ पे आप अपना अट्ठारह से पंद्रह एम एम के बीच में, पंद्रह से अट्ठारह एम एम के बीच में रख सकते हैं। तो ये चीज़ें ज़रूरी हैं और ये ऐसी चीज़ें छोटी-छोटी जो एक मिस्त्री को तो समझ में आना चाहिए और एक मकान मालिक है तो भी उसको ये सब चीज़ों से अवेयर होना ज़रूरी होता है। बात।
जैसे कि सामने आप देख पा रहे हैं यहाँ पे थोड़ा हैवी कंस्ट्रक्शन हो रहा है।
जहाँ पे प्लिंथ बीम के साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो नौ इंची बाय दो फीट का ये प्लिंथ बीम है। अब यहाँ पे जो गलती की गई है, पहली गलती यहाँ पे बात करें तो एक तो इसकी इम्प्रॉपर कास्टिंग की गई है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि जो कास्टिंग की गई है उसमें भी आपको सरिया देखने को मिलेगा। साथ ही साथ अगर और चीज़ की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे कि हनी कॉम काफ़ी ज़्यादा है और ये भी देखो कि कुछ हिस्से में तो कास्टिंग कंक्रीट पहुँची ही नहीं है, जिसकी वजह से सरिया आपको बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाई दे ही रहा है। अब यहाँ पे क्या होता है कि देखो अगर हम बात करें दूसरी चीज़ की तो इसमें एक, एक चीज़ और ऐड करूँगा कि जो वाइब्रेटर होता है वो प्रॉपर सही तरीके से यूज़ नहीं किया है, या फिर यहाँ पे जो कवरिंग है, जो भी हमारा सरिया होता है जो भी बीम की, और वो जो शटरिंग होती है उसके आपस में काफ़ी ज़्यादा मतलब चिपक जाता है, जबकि स्पेस हमारा एक इंची चारों साइड से होना चाहिए, तब जाके आपकी कंक्रीट चारों ही साइड में प्रॉपर कवरिंग देके पहुँच पाती है। अब जब इस तरीके का कोई भी दो, आ, दो नौ इंची बाय दो फीट का बीम हो, यानी कि साइज़ तो ठीक ठाक है, काफ़ी बड़ा है। अब उस कंडीशन में जब आपका नीचे कोई भी दीवार नहीं बनी हुई है, Brick work नहीं किया हुआ है, यानी कि फ्री है नीचे से, तो वहाँ पर क्या होता है कि हमें नीचे सपोर्ट करना काफ़ी अच्छे से ज़रूरी हो जाता है। अब आप इसकी लेंथ की बात करें तो लेंथ भी आप यहाँ से देखोगे थोड़ा अच्छे ही लेंथ है, और उस कंडीशन में ये ना थोड़ा झुक भी गया है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि देखो सरिया जो है, जैसे मैंने बोला कि सरिया भी दिखाई दे रहा है, वो कुछ इस तरीके से भी सरिया दिख रहा है जैसे कि आप देख रहे हैं, ठीक है। ऐसा लग रहा है जैसे कि कुछ को अलग-अलग हिस्सों में किया गया है, यानी कि कास्टिंग भी सही तरीके से नहीं की है, और ये झुक भी गया है बीच में, क्योंकि देखो जब आप नीचे सपोर्ट नहीं करोगे अच्छे से और बड़ा बीम है, बड़ा स्पैन है, तो फिर झुक ही जाएगा। अब ये आप देख ही रहे हो, जैसे कि अगर कभी भी आप नीचे प्लिंथ बीम नहीं कर रहे हैं तो उसके नीचे सपोर्ट आपको करना चाहिए, ताकि कास्टिंग करते समय जब उस पर लोड आए तो वो गिरे नहीं, झुके नहीं, उसी से आपको सपोर्ट मिल पाएगा। देखो प्लिंथ बीम में यहाँ पे आपको वाइब्रेटर सही से यूज़ करना होता है, कास्टिंग ताकि सही से हो पाए, सरिया आपकी दिखाई ना दे, शटरिंग आपको सही से करना है, सपोर्ट आपको सही से करना है, क्योंकि जब आप नीचे कोई सपोर्ट नहीं कर रहे हो तो फिर आपको ऊपर काफ़ी लोड आने वाला है, दीवार बनने वाली है और भी बहुत सी चीज़ें हैं, और जब बिल्डिंग को वही सपोर्ट करता है तो उस कंडीशन में वहाँ पर हमें कोई भी कमी नहीं छोड़नी चाहिए। तो मैं आपको वो सामने आप देखेंगे कि ये दो, दो दरवाज़ों के बीच में आपको Column दिखाई दे रहा होगा। आप बॉटम से लेके चलना नीचे देखो आप Column का क्या साइज किस तरीके से यहाँ पे दिया हुआ है, और उसके बाद सीधे सीधे चलते चलते क्या हुआ, Column का साइज थोड़ा बढ़ गया, जैसे कि आप ये देख रहे हैं। अब आप ऊपर तक देखेंगे Column का साइज आपको बढ़ता हुआ दिख रहा है, और बीच में तो Column ठीक है, लेकिन ऊपर जाते ही देखेंगे कि Column का बिल्कुल आकार ही चेंज कर दिया, मतलब उसका जो जिस दिशा में वो जा रहा था वो दिशा ही चेंज कर दी है। तो ये कितनी बुरी कास्टिंग यहाँ पे हो रखी है। और यहाँ पे आप देखिए नीचे Column का साइज लगभग चार पाँच इंची, ऊपर से नौ इंची हो गया, फिर उसके बाद Column की दिशा ही चेंज कर दी। तो इस तरह के Column लोग बार अपने घरों में भी देते हैं। अब बाकी मैं आपको और दिखाता हूँ Column, तो सामने आप देखेंगे
एक Column आपको ये दिखाई दे रहा है, नीचे से तो Column ठीक है आपका जो जा रहा है, अब बीच में ऊपर जाके Column का मतलब इस तरीके से इम्प्रॉपर कास्टिंग करा है। अब इसके पीछे रीज़न क्या हो सकते हैं, ये सभी क्या है ना कि Column की जब कास्टिंग करते हैं, Column की शटरिंग करते हैं तो प्रॉपर तरीके से नहीं करते, ना ही कोई वाइब्रेटर यूज़ करते हैं। आप यहाँ पे खुद देख के अंदाज़ा खुद लगा सकते हैं कि आप यहाँ देखिए नीचे Column आपका किस तरीके से फैला के रख रखा है, मतलब कुछ नहीं है, ना कोई साइज है ना कोई शेप है। ये इम्प्रॉपर शटरिंग का यूज़ किया है पीछे इसके रीज़न, और इम्प्रॉपर कास्टिंग यानी कि ढलाई की गई है। इसके अलावा और कोई रीज़न मुझे नहीं दिखता। और मतलब देख सकते हैं मतलब कुछ नहीं है इस तरीके से। ऐसे ऐसे Column बहुत से लोग आप देखें कि मतलब कोई ऊपर से नीचे सही जा रहा है तो ऊपर से ख़राब है। अभी मैं इसी तरीके से एक गलती और आपको दिखाने वाला हूँ, और ये गलती तो आप खुद देख के बताना कि ये Column ठीक है नहीं। देखें देखो आप बीच में ये जो Column देख रहे हो, मैं पहले दूर से आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा सा नीचे से दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये Column जा रहा है। यहाँ पे आ, मतलब होता है ना कि एक तो होता है कि चलो गलती हो गई और ना ही मकान मालिक को पता चल रहा ना ही ठेकेदार को पता चल रहा। आप देखो सामने ये नीचे से Column फिर भी ऑलमोस्ट थोड़ा बहुत तो ठीक ही है। आप ऊपर चले सेंटर में आए ठीक है, लेकिन उसके बाद मतलब शटरिंग का यूज़ ही चेंज कर दिया, मतलब यहाँ पे ईंटों की शटरिंग या फट्टे की शटरिंग लगा के यहाँ पे शटरिंग की गई है और इस तरीके से ही करा है। ये देखो मैं ये नहीं कह रहा कि ये ऐसे इस तरीके से इस गलती से पूरा घर गिर जाएगा या बिल्डिंग गिर जाएगी, बट आप अपने नज़र से या अपने खुद अपना आंसर मुझे टाइप करना कमेंट में कि ये क्या सही तरीके हैं कास्ट करने के। अगर आपको जो भी आपको माइंड में लगता है बिल्कुल कमेंट में बताना, क्या ये दिखाई नहीं देती साइड पे काम करते समय कि गलतियाँ हो रही हैं। अगर ऐसा कुछ है, ऐसा तो एक तो होता है कि चलो गलती करी और वो छूमंतर हो गई, दिखाई नहीं देगी ना ही तुम्हें ना ही ठेकेदार को ना ही मकान मालिक को, तो वो तो चलो ठीक है, बट ऐसी ऐसी गलतियाँ होती हैं ना कि जिनको हम मतलब नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं कर सकते, और ये गलतियाँ यकीन मानना आगे चल के बहुत बड़ा प्रभाव डालती हैं अपने हमारे घर पे। तो इसी तरह की प्रैक्टिकल वीडियोस आप हमारे इस चैनल को देख देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और वीडियो अच्छी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना। आप चैनल पर।